अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, तो कैसे हो आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह सब लोग खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, थोड़ा सा कोल्ड हुआ है बट it's okay. और आज की रेसिपी है khichda recipe. तो मेरे साथ जो हुआ है khichda बनाने के टाइम पे मैं आपके साथ वो शेयर करूँगी। आपके साथ भी होता ही होगा मे बी, क्योंकि मेरे साथ ऐसा पहली बार हुआ है और मेरी रेसिपी पहली बार ऐसे चीज़ मेरे साथ होने के बाद मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लगा है, जिसकी वजह से मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ शेयर करूँ कि आप लोगों के साथ भी ऐसा कुछ हुआ है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा गेहूँ ज़्यादा लिया गया था और सारी दालें दो सौ तीन सौ ग्राम के हिसाब से लिए गए, क्वांटिटी के हिसाब से। वो मम्मी ने लिए थे, मुझे उतना नहीं पता है। तो एक्चुअली रेसिपी बनाने वाले थे मम्मी, मतलब khichda मम्मी बनाने वाले थे, बट मम्मी अर्जेंट में गांव चले गए क्योंकि इमरजेंसी थी, रातों रात उनको गांव निकलना पड़ा। तो यहाँ पे रात में पूरी दालें भिगा के रख दी गई थी और सुबह में उसको सीटियाँ लगानी थी। तो यहाँ पे मैं करने लगी हूँ क्योंकि मैं पहले कभी khichda ऐसे खुद से नहीं बनाई हूँ और हमेशा मम्मी बनाते हैं। बस मैं जो बघार वगैरह होता है ना, मैं वही लगवाती हूँ, ज़्यादा कुछ करती नहीं हूँ। तो जो दालें की क्वांटिटी वगैरह जो है सब मम्मी करते हैं। रात में डिसाइड हो गया था कि सुबह में khichda बनाना है, उसके हिसाब से हम लोग ने आटा वगैरह कुछ भी गूंदा हुआ नहीं था, सब कुछ ये खिचड़े पे डिपेंड था। तो इसलिए हम लोग ने सोचा कि इसको वेस्ट नहीं करते, हम लोग इसको बना के खा लेंगे। और मैंने सोचा कि आपके साथ रैंडमली khichda recipe शेयर करती हूँ, क्योंकि मैंने पहले कभी कुक ऐसे पर्सनली नहीं किया है, हमेशा जब भी करती हूँ मम्मी साथ में होते हैं, वो भी khichda recipe, बाकी तो सारी चीज़ें मैं कर लेती हूँ हैंडल। तो यहाँ पे मैंने साइड में कुकर डाल के, मतलब दालें वगैरह सब डाल के, पानी वगैरह डाल के चढ़ा दिया था। और यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ ऑयल और दालचीनी, लौंग, काले मीरे, मतलब जो खड़े मसाले होते हैं हमको पूरे ऐड करने हैं इसके अंदर। हम लोग सुबह में लेट भी उठे थे, जिसके वजह से नाश्ते में हम लोग ने कुछ नहीं खाए थे, बस चाय के ऊपर ही थे। तो हम लोगों ने सोचा कि फटाक से लंच के लिए khichda बना लेते हैं, जैसे भी होगा पॉसिबल उसके हिसाब से। तो यहाँ पे मैंने लिया है ऑयल और लौंग, काले मीरे, तेज़पत्ता, शाहजीरा, अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है इसके अंदर, और हरी मिर्च सात आठ और टमाटर। ये टमाटर मैंने तीन टमाटर बड़े थे जिसको मैंने चॉप करके रखा था, और ये फ्राइड वाली अनियंस है जिसको मैंने फ्राई करके रखा हुआ, तो वो ऐड करेंगे हम लोग। पुदीना और धनिया पत्ता मैंने दोनों को साथ में कट करके रखा हुआ था, वो दोनों को साथ में ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे अच्छे से। और यहाँ पे मैंने थोड़े बहुत मसाले लेकर रखी हूँ, हल्दी, लाल मिर्च, मसाला मिर्च, गरम मसाला, ज़ीरा पाउडर, धनिया पाउडर और नमक। इन सारे मसालों को मिक्स करना है और दो तीन मिनट तक उसको कुक करना है। और मेरे से जो गड़बड़ हुई थी मैं आपको लास्ट में बताऊंगी, क्योंकि मेरे साथ ऐसा सीन पहली बार हुआ है, पता नहीं आपके साथ ऐसा हुआ है नहीं, लेकिन मुझे अगर आपके साथ हुआ है ना मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और ये बकरे का गोश्त है, तो यहाँ पे मैंने एक किलो लिया है, हड्डी वाला है, तो वो उसको मसाले के अंदर ऐड करना है।
और पानी आप आपकी क्वांटिटी के हिसाब से ऐड करना है इसके अंदर। ऊपर से मैंने नींबू का जूस ऐड किया हुआ है। नींबू मैंने लिए थे चार बड़े वाले और यहाँ पे मैं मिक्स कर रही हूँ अच्छे से मसालों को और गोश्त अंदर अच्छे से मिक्स हो जाए। और दो तीन मिनट मैंने इसको ऐसे कुक किया है हाई फ्लेम पे रख के। उसके बाद लास्ट में यहाँ पे मैं इसकी पानी ऐड करके सीटी लगवाऊँगी। हड्डी वाला गोश्त है तो टाइम लगता है इसको कुक होने के लिए तो आधे घंटे के ऊपर मैं इसको कुक करने के लिए रख दूँगी। और यहाँ पे हमारी जो खिचड़ी की दालें थी सारी गल चुकी हैं। और मेरे साथ सीन ये हो गया था, लास्ट में लाइट चली गई थी, जिसकी वजह से मुझे हाथ से दाल घुटने के की हेल्प से मुझे घोटना पड़ा। और जो मैंने, जो साइड में जो गोश्त का मसाला था वो उसको इसमें मिक्स करना है, बस यही था प्रोसेस। और लाइट जाने की वजह से मैं कुछ भी रिकॉर्ड नहीं कर पाई, इतना ज़्यादा परेशान हो चुकी थी। बट माशाल्लाह khichda बहुत अच्छा बना था टेस्ट में, लेकिन ये सीन मेरे साथ हुआ है। अगर आपके साथ ऐसा कुछ हुआ है तो आप लोग मुझे कमेंट करें। आप लोग मेरा फेस देख देख सकते हो कितना ज़्यादा मैं थक गई थी और तबीयत भी ठीक नहीं थी, जिसकी वजह से मैं साइलेंट दिख रही हूँ। तो यहाँ पे मैं, हम लोग ने पूरा खिचड़े का बना दिए हैं, हम लोग ने थोड़ा भी नहीं रखे क्योंकि वेस्ट ना हो जाए करके। गाइस मैं टेस्ट की बात करूँ तो बहुत अच्छे से बना था ये। इंशाल्लाह मैं आपको और फिर कभी खिचड़े की रेसिपी शेयर करूँगी अगर आपको चाहिए तो। बट लास्ट का प्रोसेस जो है वही ये मिक्स करना है दोनों को और दो तीन मिनट के लिए इसको कुक करना है। और यहाँ पे मैंने ऑनियंस फ्राई किए वो ऐड और पुदीना रखा है। एक्चुअली मम्मी की रेसिपी khichda वाली बहुत अलग है, बहुत डिफरेंट है। मैंने कुछ अलग तरीके से ट्राई किया है। मुझे थोड़ा बहुत इतना नॉलेज था कि मैं ऐसे भी कुक कर सकती हूँ khichda. तो बस ये धनिया पत्ता से थोड़ा बहुत गार्निशिंग कर रही हूँ, थोड़ा अच्छा लगता है। और टेस्ट की बात करूँ गाइस, सच में बोल रही हूँ मैं, बहुत यम्मी बना था। लास्ट में हम लोग ने, मेरा दिल इतना था कि मैं अपने अब्बू को भी खिलाऊँ, तो मैंने ये थोड़ा सा मेरे अब्बू के लिए रखी थी लास्ट के टाइम पे फ्रिज में उठाकर, तो बहुत यम्मी था। बस इतना ही। <laughs> ये रेसिपी मेरे को शेयर करनी थी आपके साथ, तो जो मैंने किया, आप लोग मुझे कमेंट करके बताना कि ये रेसिपी कैसी थी।
One week later.
यहाँ पे मैं अपने घर पर हूँ और यहाँ पे मैं और मेरे हस्बैंड खा रहे दाल चावल और सब्ज़ी और साथ में चिप्स हमारे जो फेवरेट हैं और साथ में कपिल शर्मा शो। उसके बाद हम लोग गए थे बाहर क्योंकि हम लोग अभी जाने वाले हैं मेरे ससुराल मुंबई, तो थोड़ा बहुत सामान ख़रीदेंगे घर के लिए, मतलब ऐसे ही हमारी तरफ से हम लोग लेके जा रहे हैं। थोड़ा बहुत मेडिकल से और क्रीम वगैरह लेकर जाना है अम्मी के लिए और मेरे जो इन लॉज़ हैं उनके लिए, और थोड़ा बहुत डीमार्ट से हम लोग सामान लेंगे। तो यहाँ पे हम लोग ने जेल लिया है, जो उनकी पैर में थोड़ी सी तकलीफ़ है, जिसके लिए हम लोग ने ये वाला जेल लिया है। बहुत अच्छा काम करता है ये। ये मेडिकल है कोंढवा कौसरबाग, तो वहाँ से हम लोग ने सोचा कि चलो यहाँ से डीमार्ट चलते हैं। यहाँ पर आए तो डीमार्ट भी जाएंगे क्योंकि रास्ते में उधर तो लगता ही है, एन आई पी एम पे भी एक डीमार्ट है, तो हम लोग ने सोचा कि यहीं से ले लेते हैं। तो बस हम लोग रैंडमली चीज़ें ख़रीद रहे थे, जो हमको अच्छा लग रहा था वो ले रहे थे। आप लोग देख रहे हो हम लोग क्या क्या सामान लेके जा रहे हैं।
ऐसे कर रहे जैसे हम लोग को वहाँ पे चीज़ मिलने वाली नहीं है मुंबई में, वो चीज़ हम लोग यहाँ से लेके जा रहे हैं। ऐसे बिहेव कर रहे थे हम लोग। कुछ समझ में नहीं आ रहा था एग्जैक्ट हमको क्या लेना है और हम लोग लेने के लिए एक ही चीज़ आए थे, फ्रेंच फ्राइज़। और साथ में हम लोग ने इतने सारे चीज़ें लेके गए, पता नहीं हम लोग ने सोचे भी नहीं थे ये सब क्यों लिए, पर घर पे जाने के बाद पता चलता है कि हम लोग ने ये सारी चीज़ें लिए भी हैं। ब्रश लिए हैं, हैंड वॉश लिए हैं, जो अच्छा लग रहा है वो सारी चीज़ें ले ली। यहाँ पे मैंने चॉकलेट्स भी ले ली थी फलेरो के बच्चे के लिए, हमदा, हमज़ा के लिए, सॉरी हमदान तो अभी बहुत छोटा सा बेबी है, तो वो लिए मैंने। ऐसे मुझे कौन पसंद आई थी तो मैंने वो ले लिया। ऐसे ही हम लोगों ने ले लिए। ये तो हम लोग सब भिवंडी लेके जाएंगे। <laughs> आप लोग सोच रहे हो कि कोई ये घर पे थोड़ी ना लेके जाता है, बट हम लोग लेके जा रहे हैं। थोड़ा सा वियर्ड लगेगा बट कोई नहीं, एक हम लोग घर के लिए रखेंगे और एक हम लोग लेके जाएंगे हैंड वॉश। तो ये मेरा बैग है जिसके अंदर मैंने सामान डाल दिया है। आपको यकीन नहीं हो रहा होगा कि हम लोग ये सारी चीज़ें लेके जा रहे हैं, इसलिए मैंने आपको दिखाया। और साइड में मैंने कपड़े रखा है बैग में से निकाल के, और उसके बाद हम लोग ने कपड़े इसमें भर के रख दिए थे। रात का टाइम हो रहा था और यहाँ पे हो रहे सुबह के साढ़े चार। तो अब हम लोग रेडी हैं, अब ऑलमोस्ट निकले हैं। साथ में दो ही बैग थे, एक लैपटॉप की और एक हमारे ट्रॉली बैग। और हम दोनों बहुत ज़्यादा नींद में थे, रात में सोए थे हम लोग ढाई बजे के टाइम पे। नींद बिल्कुल भी नहीं आ रही थी क्योंकि रोज़ की आदत होगी हम लोग को, और हम दोनों ज़्यादा नींद में हैं। आप लोग देख सकते हो यहाँ पे तो इनकी तो आँखें भी नहीं खुल रही, इतने ज़्यादा नींद में थे। और उनका फेस भी इतना सूजा हुआ लग रहा था मुझे। तो बस हम लोग वैसे ही निकले, नाश्ता भी नहीं किए, बस ऐसे ही निकले सफ़र के लिए। और यहाँ पे हम लोग ट्रेन चेक कर रहे थे कि कहीं हम लोग लेट ना हो जाए। और इतनी ठंडी लग रही थी, सुबह का टाइम था, बहुत ज़्यादा ठंडी लग रही थी। पाँच बजे के टाइम पे हम लोग में भी कुछ निकले थे घर से। और यहाँ पे बहुत प्यारा प्यारा सा व्यू आ रहा था, मतलब मुझे तो बहुत अच्छा लगता है मॉर्निंग के टाइम पे। और जब हम लोग लोनावला क्रॉस करते हैं तो वहाँ पे तो एक अलग ही फीलिंग आती है। और वो सारा क्लाइमेट देख के तो हम लोग स्टेशन पे पहुँच चुके हैं। उसके बाद फाइनली हम लोग हमारी जो सीट है वहाँ पे बैठ गए हैं। और मैंने सोचा कि अब इनसे बातचीत करके अभी सो जाते हैं, क्योंकि मेरी हालत तो बैठने वाली बिल्कुल भी नहीं थी, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा थकी हुई थी। तो यहाँ पे मैं आपको यही बोल रही हूँ कि मैं सोने वाली हूँ। और कोइंसिडेंटली हम दोनों के शूज़ और सेम ब्लैक हो चुके हैं। मैंने वे उन्होंने नाइट पैंट जो है वो भी ब्लैक पहना है, मैंने बुर्का भी ब्लैक पहना है। तो हम लोग लोनावला ऑलमोस्ट पहुँच ही गए हैं। और यहाँ पे मैं सोने वाली थी, उन्होंने बोला कि तुम सो जाओगे तो फिर मैं क्या करूँ। तो यहाँ पे वो मूवी इंजॉय कर रहे थे। और उसके बाद लोनावला हम लोग क्रॉस किए और यहाँ पे हम लोग खाने लगे हैं वड़े, जो हमको अक्सर खाते ही रहते हैं।
A few hours later.
घर पे आने के बाद चाय नाश्ता वगैरह किए वापस से। फिर ये लंच के टाइम पे अम्मी ने बनाए थे और गेहूं की खीर, बहुत यम्मी थी गाइस, बहुत ज़्यादा यम्मी थी। और यहाँ पे भाभी जवारी की रोटी बना रहे हैं, माशाल्लाह इतनी बड़ी रोटी और इतनी पतली बनाते हैं ना, मुझे तो बिल्कुल भी नहीं आती जवारी की रोटी, इंशाल्लाह मैं सीखूंगी ज़रूर। और यहाँ पे मैं फ़िश फ्राई कर रही थी लंच के लिए।
हम लोग मुंबई जब भी जाते हैं अम्मी फ़िश ज़रूर लेकर आते हैं हमारे लिए, क्योंकि मुझे भी फ़िश बहुत ज़्यादा पसंद है और इनको भी। तो हम दोनों की पसंद के हिसाब से अम्मी लेकर ही आते हैं। जब भी हम लोग जाते हैं मुंबई फ़िश लेकर आते हैं, इनकी पसंद का कीमा बनवाते हैं। मतलब जो जो हम लोग को पसंद है ना, हम लोग के लिए वो ज़रूर बनाते हैं। मुझे तो ऐसी फीलिंग आती है कि मैं अपने मायके आई हूँ, क्योंकि कौन बनाता है यार ऐसे अपनी पसंद की चीज़ें, कोई नहीं बनाता है। बस जो भी है ससुराल में ही इतनी, मतलब मैं लकी हूँ, सच में मेरे को ऐसा लगता है मैं बहुत ज़्यादा लकी हूँ। मेरी पसंद की चीज़ें बनती है जब तक मैं वहाँ पर हूँ तब तक अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी बॉन्डिंग भाभी के साथ में बहुत ज़्यादा अच्छी है और भाभी को मेरे साथ में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल लगता है। तो हम दोनों ऐसे इंजॉय करते हैं कुकिंग करने के टाइम पे और एक दूसरे के साथ थोड़ा बहुत टाइम स्पेंड करते हैं, बहुत सारी बातें करते हैं, अच्छा लगता है। हम लोग जब भी रात में बैठते हैं, मतलब मुंबई जाते हैं तो रात में पूरी रात बैठ के हम लोग बातें ही करते रहते हैं। हम लोग चारों भाई भी बैठते हैं। और ये मैंने हमदान को लेकर आई थी, अपने लास्ट ब्लॉग में देखा ही होगा, ये बेबी के लिए मैंने लिया था। तो ये माशाल्लाह उसके पैर में बहुत प्यारा लग रहा है। और उसके बाद रात का टाइम है और यहाँ पे भाभी ने इडली के लिए रवा और ये उड़द की दाल है, चावल, ये सब कुछ भिगा के रखे थे। तो यहाँ पे मैं रिकॉर्ड करने लगी हूँ, भाभी उसको ब्लेंड करने लगे थे। रात का ओवरनाइट उसको पूरा रखेंगे और सुबह में हम लोग इडली बनाएंगे ब्रेकफास्ट में इंशाल्लाह। हम लोग जब तक रहेंगे ना तब तक रोज़ कुछ ना कुछ नई नई चीज़ें बनेगी, नई नई डिश बनेगी। और ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही टाइम, तीनों टाइम पे अलग अलग चीज़ बनेगी, सेम चीज़ रिपीट नहीं होगी। ये चीज़ वहाँ पे होती है जब भी हम लोग जाते हैं माशाल्लाह। और यहाँ पे भाभी मुझे बता रहे कि इतना दरदरा सा पीसना है, क्योंकि माशाल्लाह बहुत ज़्यादा अच्छे से बैटर बन चुका था ये वाला। और ये जो टोप जिसके अंदर वो रख रहे हैं ना, ढक्कन वाला था, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था। तो अम्मी ने उनके लिए लिए थे, इंशाल्लाह देखती हूँ मैं भी कभी ले लूँगी उनसे ऐसे मंगवा के। तो मुझे अच्छा लगा उसके अंदर पूरी रात ओवरनाइट उसको रखना है बैटर को, तो अच्छे से फूलता भी है पूरा अच्छा खासा, क्योंकि भाभी बोल रहे थे सुबह में वो फूला हुआ था।
Next morning.
अभी यहाँ पे सुबह हो चुकी है, सुबह का व्यू कुछ इस तरीके से है। सामने ऐसी गाड़ियाँ जाती है, थोड़ा बहुत आवाज़ आती है, इट्स ओके। फिर हम लोग का थोड़ा सा प्लान फ्लॉप हो गया है। एक्चुअली हम लोग ने यहाँ पे डोसा बनवाए हैं, इडली खाने वाले लोग ही नहीं थे, मतलब ये तो सो गए थे और दोपहर में आए थे दो बजे के टाइम पे उठकर, और भाई भी जल्दी काम पे चले गए थे, फिर कोई खाने वाला था ही नहीं, तो फिर हम लोग ने यहाँ पे डोसे बनवा के खा लिए थे। और यहाँ पे मैं थोड़ी बहुत हमदान के साथ में टाइम स्पेंड करने लगी हूँ। वो मेरी फिंगर पकड़ा हुआ था, बिल्कुल भी छोड़ रहा, इतना टाइट पकड़ा हुआ था, माशाल्लाह बहुत अच्छा लग रहा था। जब दोपहर के टाइम पे भाई घर पे आए थे खाना खाने के लिए, तो साथ में लेकर आए थे चिकन शेज़वान और फालूदा आइसक्रीम वगैरह लेकर आए थे। शायद मैंने वो रिकॉर्ड नहीं किया, मैं भी वो शॉर्ट में रिकॉर्ड किया था और वो मेरे से अपलोड होकर डिलीट भी हो चुका है, नहीं तो मैं आपके साथ वो भी शेयर करती। ये एक्चुअली इनको पसंद है इसीलिए उन्होंने लेकर आए थे।
दो दिन तबीयत मेरी बहुत ज़्यादा ख़राब थी, जिसकी वजह से मैं कुछ और रिकॉर्ड कर नहीं पाई और कहीं बाहर भी नहीं जा सकी। बारिश भी बहुत ज़्यादा थी। उसके बाद हम लोग घर जा रहे हैं वापस पुणे। तो बस इतना ही था, छोटा सा क्लिप था, मैंने सोचा कि आपके साथ वो भी शेयर करूँ। इंशाल्लाह फिर कभी मैं बाहर जाऊँगी यहाँ पे फैमिली के साथ में तो वो आपके साथ शेयर करूँगी। अभी ख़राब होने की वजह से ज़्यादा कुछ रिकॉर्ड नहीं किया, बस आज के लिए इतना ही। ओके तो गाइस मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और फैमिली के साथ शेयर करें। और ये अम्मी ने चूड़ी पहनाई थी जाने के टाइम। अल्लाह हाफिज़।